अस्सलाम वालेकुम, welcome to cooking with Benazir. कैसे हैं आप सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज की हमारी रेसिपी है creamy chicken in pesto sauce, साथ में बनाएंगे हर्ब्ड राइस। फिक्र ना करें, घर की ही चीज़ों से बनाकर तैयार करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और यहाँ हमने बोनलेस chikan ली है, जिसके इस तरह से छोटे-छोटे पीसेस किए हैं। chikan को अच्छी तरह हमने सुखाया। मैरिनेट करने के लिए इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक, फ्रेश कुटी हुई काली मिर्चें भी डालेंगे। आपके पास रेडीमेड अगर पाउडर है तो पाउडर भी डाला जा सकता है। ये हम तकरीबन हाफ टी स्पून डाल देंगे। कॉर्नफ्लावर एक टीस्पून, बस इतनी ही चीज़ें डालेंगे और अच्छी तरह से इसे मिक्स करके एक साइड पर रखेंगे। बहुत ज़्यादा देर नहीं रखना है, हम Pesto Sauce बनाएंगे, बस तब तक इसे एक साइड पर रखना है। इसे तो मिक्स कर दिया, एक साइड पर रखेंगे। हमने फ्लेम को ऑन करके एक छोटा पैन गरम करने के लिए रखा है। थोड़े वॉलनट्स को टोस्ट करेंगे। तकरीबन सात से आठ वॉलनट्स हमने ले लिए हैं। अखरोट, मान लीजिए अगर आपके पास अखरोट नहीं है तो Pesto Sauce बनाने के लिए आप काजू भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और अगर काजू भी आपको इस्तेमाल नहीं करना है तो ये जगह पर आप पीनट्स यूज़ कर सकते हैं, मूंगफली यूज़ कर सकते हैं। उसे रोस्ट करके फिर हाथों से क्रश करके उसका छिलका अलग कर लें, वो भी इस्तेमाल की जा सकती है। तो कितने सारे ऑप्शंस दे दिए हमने आपको, जो भी आपके पास आसानी से मिले आप इस्तेमाल करें। वैसे ओरिजिनली इसमें डाला जाता है पाइन नट्स। पाइन नट्स हर जगह आसानी से अगर अवेलेबल नहीं है तो हमने वॉलनट डाल दिया। कभी-कभी ऐसा होता है ना, कुछ डिफरेंट सा खाने का मन होता है। हमारे जो डेली रूटीन के हम लंच डिनर्स बनाते हैं उससे थोड़ा अलग। तो आज बस ऐसा ही मन किया, हम उठे तो हमने सोचा ये रेसिपी बनाते हैं, आपके साथ भी शेयर हो जाएगी। तो यहाँ तीन से चार मिनट हो गए, इसे इस तरह से अलग बर्तन में निकाल लिया ताकि ये जल्दी से ठंडे हो जाएं। Pesto Sauce बनाने के लिए हमने यहाँ पर पालक ली है, स्पिनच, जो इजीली मिल जाती है। वैसे Pesto Sauce में बेसिल डाला जाता है, लेकिन हम आज स्पिनच Pesto Sauce बनाएंगे क्योंकि ये आसानी से सब जगह पर मिल जाती है। हमने दो कप लिया, अच्छी तरह से वॉश कर लिया और सुखा लिया। एक ग्राइंडर के जार में डाल देंगे। ये डिश काफ़ी हेल्दी है, इसमें स्पिनच है, chikan है और हर्ब राइस बनाएंगे हम साथ में। ऑयल का इस्तेमाल इसमें बहुत ज़्यादा नहीं होता। जो नट्स हमने टोस्ट किए वो भी डाल देंगे। हरा धनिया तो यहाँ हम वन फोर्थ कप के आसपास डालेंगे, आधा कप हमने लिया है, जिसमें से हम बस वन फोर्थ कप डालेंगे इसमें। चार लहसुन की कलियां भी डालेंगे इसमें। एक हमने चीज़ का क्यूब लिया है, इसे इस तरह से तोड़कर डाल देंगे। ये प्रोसेस चीज़ यूज़ की हमने। थोड़ी फ्रेश कुटी हुई काली मिर्च, एक टीस्पून के आसपास हमने डाल दिया। नींबू डालेंगे तो आधे नींबू का रस डाल देंगे इसमें। ये रेसिपी हम जो आपको बता रहे हैं अभी ये Pesto Sauce की है, जिसे बनाकर आप एक हफ्ते तक फ्रिज में रख सकते हैं। मान लीजिए आपको पेस्तो सैंडविचेस खाने हैं या कोई भी चीज़ इस सॉस में खानी है आपको, तो आप बनाकर खा सकते हैं। तो एक वीक तक फ्रिज में रखा जा सकता है। वन फोर्थ टीस्पून के आसपास नमक डालेंगे, ज़्यादा नहीं, पालक में भी नमक होता है। एक हरी मिर्च, वैसे इसमें हरी मिर्च डाली नहीं जाती, लेकिन हमने एक रखी है, थोड़ा सा हल्का सा स्पाइसी तो चाहिए। यहाँ हम ऑलिव ऑयल डालकर इसे ग्राइंड करेंगे। वैसे आप कोई और ऑयल भी इस्तेमाल कर सकते हैं और चाहें तो पानी डालकर भी ग्राइंड कर सकते हैं। chikan बनाने के लिए एक हमने कढ़ाई को गर्म करने के लिए रखा, जिसमें तेल डाल देंगे। तो यहाँ भी हम थोड़ा ऑलिव ऑयल इस्तेमाल कर रहे हैं, एक टेबलस्पून भरकर। वैसे आप कोई भी ऑयल यूज़ कर सकते हैं, चाहे तो बटर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। chikan को डाल देंगे ऑयल में। ये chikan के छोटे-छोटे पीसेस हैं जिन्हें हमने कॉर्नफ्लावर, नमक और काली मिर्च में थोड़ी देर रख दिया था। ये बहुत अच्छे टेंडर हो जाते हैं, सॉफ्ट और जूसी होते हैं। दो से तीन मिनट अच्छी तरह से हमने chikan को सौटे किया। कवर करेंगे और दो से तीन मिनट बिल्कुल लो फ्लेम पर पकाएंगे। पानी नहीं डाला हमने, अपने ही जूसेस में chikan को गलाएंगे। थोड़ी देर लो फ्लेम करके हमने पकाया, chikan गल गई है, इजीली कट हो रही है। हमारा Pesto Sauce डाल देंगे इसमें। आप इससे कम भी डाल सकते हैं, लेकिन हमें थोड़ा Pesto Sauce ज़्यादा क्वांटिटी में अच्छा लगता है। वैसे हेल्दी भी है, इसमें पालक है, वॉलनट्स है। थोड़ा सा पानी भी डालेंगे, ये भी इसमें मिला देना है। फ्लेम को हमने लो ही रहने दिया है। अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। कलर बहुत ही प्यारा लग रहा है। लो फ्लेम पर इसे एक से दो मिनट पकाएंगे। बहुत ही फ्रेश और ज़बरदस्त खुशबू आ रही है ग्रेवी में से। दो मिनट हमने पकाया है लो फ्लेम करके। थोड़े इसमें हाफ टी स्पून मिक्स्ड हर्ब्स और हाफ टी स्पून ही चिली फ्लेक्स मिला देंगे। एक टेबल स्पून भरकर फ्रेश क्रीम, एक हम चीज़ की स्लाइस मिलाएंगे, मिक्स करेंगे। बाद में नमक को टेस्ट करेंगे। इस सॉस में हमने नमक नहीं डाला, Pesto Sauce में नमक है तो बाद में हम टेस्ट करके डाल सकते हैं, ज़रूरी लगे तो। तो नमक और काली मिर्च ऊपर से डाल सकते हैं। वैसे चीज़ में भी नमक है तो हमने नहीं ऐड किया। ग्रेवी की जो थिकनेस है वो अपने हिसाब से आप एडजस्ट कर सकते हैं। इसे राइस से खाया जाता है तो बहुत ज़्यादा हम इसे गाढ़ा नहीं रखेंगे। बस ये काफ़ी थिक है, हमने क्रीम और चीज़ डाली तो इसे बस आधी से एक मिनट चीज़ मेल्ट होने तक पकाना है, फिर ये रेडी हो जाएगा, डन हो जाएगा। अगर आपको इसमें ज़्यादा ग्रेवी करनी है तो ये पॉइंट पर थोड़ा दूध डाला जा सकता है, उससे भी ग्रेवी थोड़ी अच्छी सी क्रीमी होगी और थोड़ी लिक्विड भी हो जाएगी। अच्छी तरह से बॉईल कर लिया हमने, ग्रेवी तो रेडी हो गई। फ्लेम को ऑफ करके इसे एक साइड पर रखेंगे। हर्ब राइस बनाने की तैयारी करते हैं। राइस बनाने के लिए हमने यहाँ पर चावल बॉईल कर लिए हैं, तो बासमती चावल हमने यूज़ किए 250 ग्राम। उन्हें भिगा दिया था 15 से 20 मिनट पहले, बाद में बॉईल कर लिया खुले पानी में। बॉईल करने में हमने ऐड किया एक टीस्पून लेमन जूस, एक टीस्पून ऑयल और एक टीस्पून ही नमक। एक बड़ा सा वोक लिया हमने, एक टेबलस्पून ऑयल डाल देंगे। ऑयल अच्छा सा गर्म हुआ, एक टेबलस्पून भरकर चॉप किया हुआ लहसुन डालेंगे। लहसुन इसमें थोड़ा ज़्यादा जाता है तो कम से कम सात से आठ कली लहसुन को लेकर छोटा-छोटा सा चॉप कर लें। लहसुन को पहले हल्का हल्का सा गोल्डन होने देंगे। एक टीस्पून मिक्स्ड हर्ब्स और एक टीस्पून चिली फ्लेक्स डाल देंगे। अगर ओरिगैनो है तो यहाँ ओरिगैनो भी इस्तेमाल किया जा सकता है। काफ़ी सारा हरा धनिया भी डालेंगे इसमें। तकरीबन तीन टेबलस्पून हमने डाल दिया छोटा-छोटा कट करके। बिल्कुल लो फ्लेम पर इन चीज़ों को थोड़ा हल्का हल्का सा चलाएंगे 10 से 20 सेकेंड। ज़बरदस्त खुशबू आ रही है। सारे हर्ब्स को हमने सौटे किया उसकी, बस 10 से 20 सेकेंड, इससे ज़्यादा नहीं। फिर इसमें राइस डाल देंगे। राइस को जब आप बॉईल करें तो बहुत ज़्यादा राइस को बॉईल ना कर दें। राइस सॉफ्ट नहीं होने चाहिए, खिले खिले होने चाहिए। फ्लेम को लो ही रखा हमने, हल्के हाथों से पहले मिक्स कर लेंगे। थोड़ी इसमें ताज़ी फुटी हुई काली मिर्च भी मिलाएंगे। यहाँ नमक अगर आपने राइस बॉईल करने में अच्छा सा डाला है और वो परफेक्ट है तो नमक डालने की ज़रूरत नहीं है। तो एक बार सारी चीज़ों को मिक्स करके नमक को टेस्ट करना होता है। अगर आपको ज़रूरी लगे तो ये पॉइंट पर आप ऐड कर सकते हैं। फ्लेम को अभी हमने हाई करना है और हाई फ्लेम पर जैसे हम फ्राइड राइस को कैसे टॉस करते हैं, बस ऐसे ही इस तरह हल्के हाथों से टॉस करना है। तो राइस में सारे फ्लेवर्स अच्छे से आ जाएंगे और राइस थोड़े-थोड़े से क्रिस्पी भी हो जाएंगे फ्राई होके। बहुत अच्छे से चार से पाँच मिनट हमने स्टर फ्राई किया। खुशबू इतनी अच्छी आ रही है, काश ये खुशबू हम आप तक पहुंचा सकते, लेकिन आप पहुंचा सकते हैं अपने किचन में। ट्राई कीजिएगा ज़रूर, क्योंकि बहुत ही डिलीशियस, बहुत ही टेस्टी रेसिपी है, बिल्कुल डिफरेंट और हटके। तो जैसे हमने आपसे कहा, कभी-कभी आपका भी मन होता होगा कुछ अलग सा बनाएं, डिफरेंट सा बनाएं, तो ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर हेल्दी तरीके से आप चाहते हैं तो आप इसमें चीज़ और क्रीम ये सारी चीज़ों को बिल्कुल अवॉइड कर सकते हैं। थोड़े नट्स आप एक्स्ट्रा डाल सकते हैं ताकि जो ग्रेवी है थोड़ी बढ़ जाए। तो overall it's a lovely fantastic dish. Flame को हमने बंद कर दिया, सर्व करते हैं।
तो दोस्तों देखा आपने कितना जल्दी जल्दी हमने ये दो चीज़ें बनाकर तैयार कर ली। बस राइस को पहले से थोड़ा बॉईल करके रख दें तो कुकिंग तो बस जल्दी ही हो जाएगी। तो चलिए टेस्ट करते हैं, आपको बताते हैं कि ये कैसा बना है। सुपर। जैसे हमने आपसे कहा कुछ अलग सा खाने का मन था तो वो पूरा हो गया, हम तो पूरी तरह सेटिस्फाई हो गए। और राइस तो इतने फ्लेवरफुल हैं कि हमें ऐसा लग रहा है कि ये राइस के साथ बहुत सारी चीज़ें क्लब करके बनानी चाहिए। पेस्तो वाली चिकन के साथ ही ये राइस नहीं बनाएंगे, बहुत सारी चीज़ों के साथ इस राइस को क्लब किया जा सकता है। तो क्या कहते हैं आप भी अगर चाहते हैं कि हम ये राइस के साथ बहुत सारी अलग-अलग ग्रेवीज़ बताएं तो हमें ज़रूर बताइएगा और आप भी ये रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मिलेंगे अगले वीडियो में एक और ज़बरदस्त रेसिपी के साथ। अपना ख़ास ख्याल रखिएगा, हमें अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।